नमस्कार एंड welcome दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे YouTube channel insurance clinic में। मेरा नाम है आशीष सिंह रावत। आज मैं आपसे बात करने वाला हूं LIC के ऐसे प्लान के बारे में जिसका नाम है new Jeevan Lakshya, table number 933, complete family policy. New Jeevan Lakshya policy का जो कॉन्सेप्ट है वो है आपके पूरे परिवार की फाइनेंशियल सिक्योरिटी को कवर करना, चाहे पॉलिसी होल्डर रहे ना रहे, पूरे परिवार की फाइनेंशियल सिक्योरिटी को कवर करना। वो कैसे, हम आगे बढ़ते हैं। इस पॉलिसी को कन्यादान पॉलिसी कहा जाता है जो कि लड़कियों के लिए होती है। मैं एक चीज क्लियर कर दूं, ये लड़का लड़की कोई भी बच्चा हो, ये पॉलिसी सबके लिए है, चाहे वो अपनी स्पाउस के लिए पॉलिसी ले रहे हो, चाहे वो अपनी फैमिली के लिए पॉलिसी ले रहे हो, ये पॉलिसी हर तरीके से पूरे परिवार को कवर करती है। युवराज पॉलिसी भी कहा जाता है इसको, न्यू चिल्ड्रन पॉलिसी भी कहा जाता है, कंप्लीट फैमिली पॉलिसी भी कहा जाता है। कई जगह कंपेयर किया गया है कि सुकन्या पॉलिसी लेने वाले लोग इस वीडियो को जरूर देखें, टर्म इंश्योरेंस की तरफ भागने वाले लोग इस वीडियो को जरूर देखें। कैसे हम इसको कंपेयर करेंगे अगली स्लाइड में। सबसे पहले बात करते हैं सुकन्या पॉलिसी की। मैं बात करूंगा जीवन लक्ष्य पॉलिसी की कि क्या क्या इसमें मिलता है। आप खुद ही कंपेयर कर लेना कि आपको सुकन्या पॉलिसी में ये सारी चीजें मिलती हैं भी हैं या नहीं मिलती हैं। पहली चीज, यह लड़का लड़की दोनों के लिए है। पिता के मरने के बाद पॉलिसी तोड़ने की जरूरत नहीं है, किसी और को भुगतान करने की भी जरूरत नहीं है। अगर मान लीजिए किसी वजह से पिता किसी दुर्घटना में चले जाते हैं तो ये पॉलिसी एक तो परिवार को मृत्युधन देगी, पहली चीज। उसके बाद पिता के ना रहने के बाद हर साल परिवार को लालन पालन के लिए कुछ पैसे देती रहेगी। तीसरा, जिस पिता के ना रहने के बाद भी जिस सपने को पूरा करने के लिए ये पॉलिसी ली थी वो भी ठीक उसी समय पूरा हुआ जब उन्होंने सोचा था। ये तो हुआ जीवन लक्ष्य पॉलिसी और सुकन्या पॉलिसी का कंपैरिजन। अब मैं बात करूंगा आपसे टर्म इंश्योरेंस के बारे में। टर्म इंश्योरेंस की आप सबको पता है जो लास्ट एज होती है वो 65 साल की होती है, मैच्योरिटी उसमें बिल्कुल नहीं होती। जबकि आपने LIC में ऐसे बहुत से प्लान देखे होंगे जैसे जीवन आनंद, जीवन उमंग, पेंशन प्लान, जो कि 100 साल तक का कवर आपको देते हैं। असल मायने में वही टर्म इंश्योरेंस है। इसका क्लेम रेशियो वो आप एक बार चेक कीजिए कि टर्म इंश्योरेंस का जो क्लेम रेशियो है वो है क्या, इसके 1 से लेकर 9 क्लॉजेस जो है वो है क्या। टर्म इंश्योरेंस के बारे में स्टडी कीजिए। कुछ कंपनियां तो ये भी कहती हैं कि टर्म इंश्योरेंस के मामले में इंश्योरेंस करने के लिए आपको मेडिकल तक कराने की जरूरत नहीं है। भाई क्यों? गूगल कीजिए, आपको मिलेगा। आप अभी गूगल कीजिए, आपको टॉप में मिलेगा बाय life insurance 1 करोड़ का मात्र 652 रुपए में। जिसका मतलब ये हुआ कि अगर आपकी उम्र 30 साल है तो 35 साल के लिए आप टर्म इंश्योरेंस ले सकते हो, यानी कि कम से कम 35 साल और। अगर मैं महीने का आंकड़ा लगाता हूं 652 रुपए प्रति माह, तो साल का हुआ 7,824 रुपए। इसको मैंने इंटू करा है करीबन 35 सालों से। 35 साल में आपने जो पैसे भरे हैं वो 2,73,840 रुपए भरे हैं। इसका मतलब हुआ कि लगभग लगभग 3 लाख रुपए देने के बाद आपको 1 करोड़ रुपए का क्लेम मिलता है। ऐसा ये चीज बहुत जरूरी है दोस्तों, ये चीज समझने की टर्म इंश्योरेंस में क्या क्या क्लॉजेस हैं। कई बार ऐसा होता है कि अधूरी जानकारी की वजह से हमारे क्लेम रिजेक्ट हो जाते हैं। अब हम आगे की तरफ बढ़ते हैं। चलिए, आपने बोला होगा कि ये टर्म इंश्योरेंस से भी बढ़िया पॉलिसी है, कन्या से भी बढ़िया पॉलिसी है, तो क्या इसमें ये सारी चीजें हैं? सवाल नंबर 1, क्या होगा अगर 3 साल के बाद पॉलिसी धारक की मृत्यु हो जाए? ठीक है जी, इसके बारे में बात करेंगे। क्या होगा अगर पॉलिसी धारक की मृत्यु हो जाती है तो क्या यह पॉलिसी उसके परिवार को कैसे कवर करेगी? ठीक है जी, उसके बारे में भी बात करेंगे। अगर फैमिली कवर है तो क्या पॉलिसी होल्डर के मर जाने के बाद भी इसके कवर का भुगतान करना पड़ेगा? ठीक है जी, इसके बारे में बात करेंगे। जिस उद्देश्य के लिए पॉलिसी धारक ने यह पॉलिसी ली थी, क्या उसके मरने के बाद वो उद्देश्य पूरा हो पाएगा? बिल्कुल ठीक है, बात करेंगे। क्या हमें एजुकेशन लोन मिलेगा बच्चों के लिए? ठीक है जी, बात करेंगे। क्या हमें बीच में जरूरत पड़ने पे हमारा पैसा मिल सकता है? ठीक है जी, आपके ये सारे सवाल हैं और इसका जवाब मैं आपको पहले ही हाँ में देना चाहता हूँ, क्योंकि ये सारी बातें मैं आगे आने वाली वीडियो में आपके साथ करने वाला हूँ। इस वीडियो को पूरा देखिए, ऐसा ना हो कि एक पॉइंट भी आपका छूट जाए और आप कोई गलत जगह निवेश कर लें, कोई दूसरी योजना ले लें और बाद में 14 साल बाद आप सोचें कि यार काश मैंने जीवन लक्ष्य पॉलिसी में ध्यान दे दिया होता। आप जानते हैं क्यों कहा जाता है LIC को जीवन के साथ भी और जीवन के बाद भी? कई बार अक्सर लोग कहते हैं यार LIC बीमा वाले अभिकर्ता तो मरने के बाद ही बताते हैं क्या परिवार को मिलेगा। ऐसा नहीं है दोस्तों, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा आप जीवन लाभ, LIC जीवन लाभ पॉलिसी का डिस्क्रिप्शन देखिए, मेरी वीडियो देखिए, जीवन उमंग का देखिए, उसमें इंसान के जीते जी भी उसको बहुत कुछ मिलता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। पहले मैं बात करूंगा जीवन के साथ भी। ये जो पॉलिसी है वो लगभग 20 लाख रुपए की पॉलिसी है, जिसका आंकड़ा आपकी स्क्रीन पे है। सालाना, मंथली और पर डे का आंकड़ा मैंने लगा रखा है। इसका टर्म हमने 25 साल का चूज किया है, जिसमें हमको 22 साल ही पैसे जमा करने होते हैं। आखिर के 3 साल हमें कुछ पैसे भरने की जरूरत नहीं होती है। मैंने इसमें 25 साल का चुनाव किया हुआ है, आप इसको 13 साल से लेकर 25 साल के बीच में कहीं भी चुन सकते हैं। इस पॉलिसी के अकॉर्डिंग आपको जो पैसा मिलता है वो तकरीबन 40 लाख रुपए होता है, जो कि इंसान के जीते जी उसे मिल जाता है। अब मैं बात करूंगा जीवन के बाद भी। जीवन के बाद भी हमने एक आंकड़ा लगाया है। इस पॉलिसी के अकॉर्डिंग अगर पॉलिसी होल्डर की मृत्यु दुर्घटना की वजह से होती है तो परिवार को 40 लाख रुपए का भुगतान होता है। अगर प्राकृतिक मृत्यु होती है तो 20 लाख रुपए का भुगतान होता है। हमने एक एग्जाम्पल के तौर पे ये मान लिया है कि मान लीजिए किसी पॉलिसी होल्डर की पॉलिसी लेने के 3 साल बाद मृत्यु हो जाती है। सबसे पहली चीज, पॉलिसी चलती रहेगी और पैसे जमा करने की कोई आवश्यकता नहीं है।
इस दौरान आपने 3 साल में जो प्रीमियम पे किया है वो 2,04,498 रुपए का किया है। एक्सीडेंटल मृत्यु होने पे परिवार को तुरंत 40 लाख रुपए का भुगतान होता है। लास्ट देखिए 3 साल पॉलिसी चल गई है तो पेंशन के तौर पे बचे हुए 22 साल हर साल 1.5 लाख रुपए परिवार को लालन पालन के लिए, बच्चे परिवार के लिए मिलते हैं, जो कि बनते हैं करीबन 33 लाख रुपए। मैच्योरिटी टाइम, ये वो 40 लाख रुपए मैच्योरिटी टाइम का अमाउंट है जो उस टाइम पॉलिसी होल्डर को मिलना था, जीवन के साथ भी, जो वैसा मैंने आपको बताया था, ये जीवन के बाद भी मिलता है। तो टोटल परिवार को जो पैसा दुर्घटना की वजह से मिलता है वो तकरीबन 1 करोड़ 13 लाख रुपए का होता है। ये तो मोटी मोटी कैलकुलेशन हो गई है। अब हम आगे बढ़ते हैं वीडियो में। इस पॉलिसी से आपको क्या मिलेगा ये आपको चूज करना होगा। आप बच्चों की पढ़ाई के लिए लेना चाहते हैं, बच्चों की शादी के लिए, आपका फाइनेंशियल सिक्योरिटी गोल है, बड़ा घर लेना चाहते हैं। इस पॉलिसी में लोन अवेलेबल है, सरेंडर ऑप्शन अवेलेबल है, टैक्स बेनिफिट्स है, रिबेट है, सारी चीजें मैं आपको कैलकुलेट करके भी बता देता हूँ। ये सबसे पहले यहाँ चलते हैं। ये हमने 1 साल से लेके 25 साल तक का एक पॉलिसी का टर्म बना लिया है। व्यक्ति की उम्र अभी 30 साल की है जब उसने पॉलिसी ली है, राइट। इस ऑप्शन को अभी हम हटा देते हैं। ये ऑप्शन तब आता है जब इंसान की मृत्यु हो जाती है। अब हम बात करेंगे सबसे पहले यहाँ पर हमारा जो अमाउंट है, Maturity amount, वो है 40 लाख रुपए का, जो कि मिलता ही मिलता है जीवन के साथ भी और जीवन के बाद भी। मान लीजिए किसी व्यक्ति ने ये पॉलिसी ली, राइट, और पॉलिसी लेने के 3 साल बाद वो व्यक्ति नहीं रहे, पॉलिसी लेने के 3 साल बाद वो व्यक्ति नहीं रहे, तो इस पॉलिसी के दौरान उनको क्या मिलता है? सबसे पहले तो यहाँ पर अगर वो एक्सीडेंटल डेथ की वजह से वो नहीं रहे तो 40 लाख रुपए का भुगतान होता है परिवार को। उसके साथ साथ हर साल, उस साल से लेके हर साल परिवार को 1.5 लाख रुपए का भुगतान करेगी LIC। आपको किस्तें भरने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर 40 लाख रुपए का भुगतान उसी टाइम हो जाता है एक्सीडेंटल केस में, और अगर नेचुरल डेथ है तो 20 लाख रुपए का भुगतान परिवार को हो जाएगा। और हर साल की जो पेंशन बनेगी आपकी लास्ट तक, जब तक मैच्योरिटी नहीं हो जाती है पॉलिसी की, वो बनेगी 34,50,000 रुपए की। और जब आपने तय किया था कि भाई मुझे बिटिया की शादी के लिए, अपने परिवार के लिए कुछ अपने सपना देखा था कि उस 25 साल बाद मुझे ये अमाउंट मिलना चाहिए, तो ये आपके परिवार को फिर से मिल जाता है। यानी कि हम बात कर रहे हैं अगर एक्सीडेंटल मृत्यु हुई है तो 40 लाख रुपए परिवार को उसी टाइम मिल जाता है। हर साल की पेंशन 1.5 लाख रुपए मिलती है, राइट। उसके बाद जो Maturity amount मिलता है वो भी लास्ट में परिवार को मिल जाता है। ये तो मैंने बात करी अगर पॉलिसी होल्डर की दुर्घटना हो जाती है, मृत्यु हो जाती है 3 साल बाद। अब मैं बात करूंगा लगभग 10 साल बाद। आप इसी तरीके से कैलकुलेट इसको कर सकते हैं, ये कोई बड़ी कैलकुलेशन नहीं है। मान लीजिए किसी व्यक्ति की दुर्घटना में मृत्यु हो गई है, नेचुरल डेथ केस में ये अमाउंट रहता है, एक्सीडेंटल में ये रहता है, राइट, ये उस टाइम परिवार को मिल जाता है। उसके बाद यहाँ से लेके यहाँ तक हर साल उसको 1.5 लाख रुपए की पेंशन मिलती है परिवार को, लालन पालन के लिए, बच्चों के परिवार के लिए, राइट। उसके बाद जैसे ही मैच्योरिटी का टाइम आता है तो ये 40 लाख रुपए परिवार को मिल जाते हैं।
अब कई बार लोग ये बोलते हैं कि भाई मैं ये पॉलिसी ले तो रहा हूँ, मगर मान लीजिए कि अभी मेरे को करीबन बच्चों की पढ़ाई के लिए पैसों की जरूरत पड़ेगी 18 साल की उम्र में। तो मैं आपको एक चीज बता दूं दोस्तों, यहाँ पर आप इस पॉलिसी के दौरान लोन ले सकते हैं। ये जो पैसा आपको मिल रहा है ये टैक्स फ्री है, इसमें कोई टैक्स नहीं लगेगा। आप अगर 15, 16, 18 साल के बाद इस पॉलिसी के दौरान लोन लेना चाहते हैं तो आपको कोई ITR, कोई सैलरी स्लिप, कोई सिविल रिपोर्ट देने की जरूरत नहीं है। आपको सिर्फ ये करना है कि अपना बॉन्ड पेपर लेके LIC office जाना है और अपना बॉन्ड सबमिट करना है। उसके एवज में आपको ये 10,42,000 रुपये का लोन एक हफ्ते के अंदर आपके अकाउंट में मिल जाता है। इसमें आप ये भी कर सकते हो, आपने यहाँ पर लोन लिया है, अगर आप इसको नहीं भर पा रहे हैं तो लास्ट में जो आपका Maturity amount है इसको इसमें सेटल करा दीजिएगा, इसका जो ब्याज लगेगा वो भी माइनस हो जाएगा, बाकी ये यहाँ पर सेटल हो जाता है। तो इतनी आसानी से LIC में लोन मिल जाता है। लोगों को ना जानकारी है नहीं, तो इसी वजह से वो ना अपनी पॉलिसी को तोड़ देते हैं, राइट। सरेंडर वैल्यू, ये जो वैल्यू है सरेंडर वैल्यू, किसी कारणवश आप कहते हो यार मुझे ना अब ये पॉलिसी भरी नहीं जा रही है तो मैं इसको सरेंडर कर सकता हूँ। यहाँ पर आप अपनी पॉलिसी को यहाँ पर सरेंडर भी कर सकते हो। ये तो मैंने आपको पूरी कैलकुलेशन बता दी है। अब जीवन लक्ष्य पॉलिसी में आपको क्या अच्छा लगा है, क्या चीज आपसे रह गई है, या फिर आप मुझसे पूछना चाहते हो, आप मुझे कमेंट बॉक्स में मैसेज कर सकते हैं, मैं आपके हर सवाल का जवाब दूंगा। लास्ट जानकारी और दे दूं, इसकी एलिजिबिलिटी ये है कि मिनिमम एंट्री एज 18 साल की होनी चाहिए और 50 साल तक एंट्री हो सकती है। लास्ट मैच्योरिटी उम्र रहेगी वो 65 साल की रहेगी। मिनिमम सम एश्योर्ड 1 लाख से स्टार्ट कर सकते हैं आप, मैक्सिमम की कोई लिमिट नहीं है, आपकी आमदनी पे डिपेंड करता है। Thank you दोस्तों, आप आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी।